अब हम जानेंगे पैरेलल रिट्रीट थ्योरी के बारे में, जिसको हम the cycle of pediplanation भी कहते हैं। यहाँ पे ना आप ना कंफ्यूज मत होइएगा पीडीप्लेनेशन और पिन्नी प्लेनेशन। पिन्नी प्लेनेशन जो है वो है डेविस का, और ये जो पीडीप्लेनेशन है ये है किंग्स साइकिल ऑफ इरोजन के लिए, है ना। हाँ, इन्होंने ये जो एलसी किंग करके है ना, इन्होंने ये, ये क्या बोलते हैं the cycle of pediplanation लिखा है, ठीक है। तो अब इसको जानते हैं कि इ-, अ, इनके ज-, अ, इनके थ्योरी के हिसाब से जो साइकिल ऑफ इरोजन है वो कैसे होता है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये जो एलसी जो किंग है, इन्होंने चार स्लोप एलिमेंट्स के बारे में, अ, क्या बोलते हैं यूज किया है कि जो स्लोप होते हैं वो चार एलिमेंट्स के होते हैं। आपका एक होता है waxing slope, free face, debris slope और वार्निंग स्लोप। कहीं ना कहीं ये जो स्लोप मैंने शुरुआत में आपको एग्जांपल दिया ना, सेम वही है और कुछ नहीं है। <coughs> जैसे एग्जांपल के लिए इस तरह का हिस्सा था कुछ, फिर यहाँ पे ऐसा था, फिर ऐसा था, फिर ऐसा था, ठीक है। तो इसको चार भाग में बांट दिए, वन टू थ्री फोर, जो कि मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। वही चीज है, डेब्री स्लोप और वार्निंग स्लोप, नाम थोड़ा सा चेंज हो गया, बाकी सेम वही है, ठीक है। तो ये जो है स्लोप एलिमेंट्स है। तो इन्होंने इसी चीज को एक्सप्लेन किया कि ये वा-, वैक्सिंग स्लोप क्या होता है, मतलब एक तरह से ये जो है लूज मटेरियल रहता है जो कि इजिली वेदर्ड हो जाता है, इजिली टूट के नीचे गिर जाता है। ये फ्री फेस है, एक तरह से वर्टिकली इंक्लाइन रहता है, यहाँ पे कोई चीज, अ, टिकता नहीं है। ये आपका डेब्रिस स्लोप हो गया। डेब्रिस स्लोप मतलब यहाँ पे एक तरह से कांस्टेंट स्लोप होता है, और एक होता है वार्निंग स्लोप। वार्निंग स्लोप मतलब जो भी डेब्रिस है वो यहाँ पे आके इकट्ठा होते हैं और कहीं ना कहीं ये एक तरह से कॉन्केव स्लोप में रहते हैं, ठीक है। इसको हम लोग पीडीमेंट भी कहते हैं इस एरिया को, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा। <clears throat> अब हम समझते हैं, अ, पीडीप्लेनेशन ये कैसे होता है, साइकिल ऑफ पीडीप्लेनेशन, ठीक है। तो इन्होंने दो एजम्पशन लिया, टाइम डिपेंडेंट मॉडल और एल्टीट्यूड जो है वो कांस्टेंट रहता, रहता है टुवर्ड एंड, ठीक है। टाइम डिपेंडेंट मॉडल किसका था, डेविस का भी था, ठीक है। और इन, इनके में क्या किया इन्होंने, दूसरा एजम्पशन ये ले लिया कि एल्टीट्यूड जो है वो कांस्टेंट रहेगा शुरू से लेकर आखिरी तक। बाकी दोनों में उन लोगों ने ऐसा नहीं किया, उन्होंने क्या किया, ठीक है शुरुआत में तो बढ़ा, ये भी शुरुआत में उठता है, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे सभी का जो स्लोप है वो घटने लगा और नीचे गिर गया। इसने क्या किया, शुरुआत में अपलिफ्ट तो हुआ, लेकिन वो जो अपलिफ्टमेंट हुआ ना वो वैसी का वैसी ही है आखिरी तक। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूथ स्टेज में भी वैसी है, मैच्योरिटी स्टेज में भी है और ओल्ड स्टेज में भी हाइट को इन्होंने सेम रखा है। तो इन्होंने ये एजम्पशन लेके चला एलसी किंग ने, ठीक है।
तो अब समझते हैं, सिंपल है, ज़्यादा कोई कठिन नहीं है। वही है, शुरुआत में अपलिफ्टमेंट हुआ, अपलिफ्टमेंट होगा तो जाहिर सा बात है कि उसमें जो पानी जब बहेगा तो उसमें ज़्यादा तेजी से बहेगा तो वी शेप वैली फॉर्म करेगा। वही वी शेप वैली धीरे धीरे आपका एक तरह से लेटरल इरोजन होने लगेगा। लेटरल इरोजन क्या होता है या पैरेलल रिट्रीट थ्योरी क्या होता है, वही चीज़ जैसे मान के चलिए ये एक तरह से आपका कोई मिट्टी का एरिया है और यहाँ से आपका पानी बह रहा है, तो ये क्या किया, इतना हिस्सा को काट दिया और बहा लिया, ठीक है। फिर धीरे से इत-, इतना हिस्सा को और काटा, फिर बहा दिया, फिर इतना हिस्सा को और काटा और बहा दिया। तो ये क्या हो रहा है, पैरेलली पीछे आता जा रहा है, पैरेलली रिट्रीट हो रहा है, ठीक है। तो यही चीज होता है आपका पैरेलली रिट्रीट, रिट्रीट थ्योरी, ठीक है। इसमें हाइट नहीं घट रहा है, देख सकते हैं आप, ठीक है। तो सेम वैसे ही हो रहा है, पहले वी शेप वैली फॉर्म किया यूथ स्टेज में, फिर मैच्योर स्टेज में क्या हुआ कि यही जो है फैलने लगा, लेकिन हाइट नहीं घटा, ठीक है, पैरेलल रिट्रीट होने लगा। पहले तो वैली डीपनिंग होने लगा, वी शेप वैली फॉर्म किया, ठीक है, वर्टिकल इरोजन हुआ। उसके बाद ये क्या किया इन्होंने, लेटरल इरोजन करने लगा, ठीक, मतलब पैरेलल रिट्रीट होने लगा। फिर आगे चल के ओल्ड स्टेज में भी ये जो है पैरेलल रिट्रीट और ज्यादा होने लगा। फिर आखिरी में कुछ हिस्सा ऐसा बच जाता है, इसमें भी धीरे धीरे वो पैरेलल रिट्रीट होता जाता है, होता जाता है, लेकिन हाइट जो है वो वैसी का वैसी रहता है, पतला ऐसा हो जाएगा, भले ऐसा पतला होके ऐसा रह जाएगा, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो ओल्ड स्टेज में जो बड़ा सा जो लार्ज एक्सटेंसिव एरिया जो बच जाएगा, उस चीज को इन्होंने नाम दिया, मतलब जो फ्लैट लैंड टोपोग्राफी जो बच जाएगा, जिसमें कुछ हिस्सा ऐसा उठा हुआ जरूर रहेगा, लेकिन उस फ्लैट लैंड को इन्होंने नाम दिया, एलसी किंग ने क्या नाम दिया, पीडी प्लेन, ठीक है, पीडी प्लेन याद रखेगा। डेविस ने क्या नाम दिया था उस फ्लैट लैंड को, पिन्नी प्लेन। फिर उसके बाद कौन आया था आपका, पैंक आया था, पैंक ने क्या नाम दिया उसको, एंड्रम्प। और एलसी किंग ने क्या नाम दिया इस आखिरी में बचे हुए जो फ्लैट टोपोग्राफी को, पीडी प्लेन, ठीक है। तो इसको बोल दिया हमने साइकिल ऑफ पीडीप्लेनेशन। आपको सवाल ऐसे भी आ सकता है कि साइकिल ऑफ पीडीप्लेनेशन एक्सप्लेन करिए, या फिर अगर आपको बोलेगा साइकिल ऑफ एंड्रम्प या साइकिल ऑफ पिन्नी प्लेनेशन, तो आप समझ जाइएगा कि कौन सा थ्योरी आपको बनाना है या बताना है, ठीक है। पैरेलल रिट्रीट थ्योरी बोलेगा तो आप एलसी किंग को एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि उन्होंने क्या आपको ग्राफ बताया था, ठीक। तो ये हो गया आपका एलसी किंग का पैरेलल रिट्रीट थ्योरी। इसमें जैसे और ड्रॉबैक्स क्या है कि पहला ड्रॉबैक तो यह है कि ये लैक ऑफ फील्ड ऑब्जर्वेशन, ठीक है, इसका फील्ड ऑब्जर्वेशन कम हुआ है। दूसरा चीज, ये सिर्फ और सिर्फ एरिड और सेमी एरिड एरिया के लिए ही सही है, मतलब साउथ अफ्रीका का जो एरिड और सेमी एरिड रीजन है उसमें ही ये काम कर रहा है, ठीक है। साथ ही साथ ये भी एक तरह से जर्मन लैंग्वेज में था जिसको समझना मुश्किल है, तो ये इसका एक ड्रॉबैक था। जैसे आपका पैंक जो था उसका भी थ्योरी कहीं ना कहीं जर्मन लैंग्वेज में था, इस वजह से समझना मुश्किल था, वैसे इनका भी कहीं ना कहीं जर्मन लैंग्वेज में था, तो इसको भी समझना कहीं ना कहीं मुश्किल था। अब हम जानते हैं कि जो डेविस और जो किंग है इन दोनों के थ्योरी में डिफरेंस क्या है, ठीक है। पहला तो ये तो टाइम डिपेंडेंट मॉडल है, वो तो दोनों में सिमिलैरिटी है, लेकिन डिफरेंस क्या क्या है। <coughs> डेविस में क्या किया था कि इन्होंने एक तरह से डाउन वास्टिंग को एक तरह से डाउन वास्टिंग के ऊपर बेस था, इसका क्या था, बैक वास्टिंग पे बेस था, बैक वास्टिंग, ठीक है। तो डाउन वास्टिंग और बैक वास्टिंग समझ में आ रहा है ना। डेविस में क्या हो रहा था कि ऊपर से ऐसा घटते हुए नीचे की तरफ आ रहा था, मतलब जैसे मान के चलिए ये कुछ हिस्सा है, ऊपर से पानी बहा, ऊपर का हिस्सा कट के निकल गया, फिर कट के निकल गया, तो ये हो रहा है आपका डाउन वास्टिंग। तो ये डेविस ने इस तरह से एक्सप्लेन किया था, मतलब उनका स्लोप इस तरीके से बन रहा था, या फिर उनका जो साइकिल ऑफ इरोजन था वो इस तरह से, ठीक है। तो इनका हो गया डेविस का जो है डाउन वॉस्टिंग पे डिपेंड है, और जो किंग है एलसी किंग, इनका क्या था, बैक वॉस्टिंग पे, मतलब ये जो ऊपर वाला देख रहे हैं ना, ये पैरेलल रिट्रीट हो रहा है इस तरीके से जो हो रहा था, तो ये एक डिफरेंस हो गया। साथ ही साथ इनका जो आखिरी में जो प्लेन एरिया बचता है उसका नाम इन्होंने रख दिया था पिनी प्लेन, और इन्होंने नाम रखा आपका किंग ने पीडी प्लेन, ठीक है। उसके बाद आपका जो तीसरा डिफरेंस है वो ये है कि इन्होंने ये बोल दिया कि एक बार जब ये साइकिल ऑफ इरोजन कंप्लीट हो जाता है तो वापस से री अपलिफ्टमेंट नहीं होता, मतलब और ऊपर कुछ नया नहीं उठता। एक बार मतलब आ, उठा हुआ चीज नीचे अगर आ गया तो फिर और कोई अपलिफ्टमेंट नहीं होगा, तो ऐसा डेविस का कहना था। एलसी किंग का कहना था कि नहीं, री अपलिफ्टमेंट हो जाता है एक आफ्टर द साइकिल, ठीक है, मतलब एक साइकिल जैसे कंप्लीट हो गया, जैसे उठा हुआ चीज है वो वापस पूरा नीचे आ गया तो वापस से अपलिफ्टमेंट होगा, इनका कहना था, ठीक है, एलसी किंग का। तो ये इनका एक डिफरेंस है। तो ठीक है, बस इसमें इतना ही है पैरेलल रिट्रीट थ्योरी में, और तो नहीं है कुछ।